नमस्कार, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। सावन का महीना भोलेनाथ को समर्पित है। कहा जाता है कि सावन में किए गए प्रयासों से भोलेनाथ शीघ्र प्रसन्न होते हैं और इस वर्ष यानी कि 2023 में तो अधिक मास लगने के कारण सावन उनसठ दिनों का हो रहा है। माना जाता है कि कुछ चीज़ें शंकर भगवान को बहुत प्रिय हैं और जो भी भक्त सच्चे मन से ये सामग्री भगवान भोलेनाथ को अर्पित करता है, उनके पूजा में इन समस्त सामग्रियों का उपयोग करता है, तो भोलेनाथ उन पर अति प्रसन्न होकर उनकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। तो आइए बात करते हैं वो कौन-कौन से पुष्प या वो कौन से सामग्री है जो भगवान शंकर को अति प्रिय है। सबसे पहले एक लोटा जल। शिव जी पर एक लोटा जल चढ़ाने मात्र से ही भगवान शिव अति प्रसन्न हो जाते हैं। समुद्र मंथन से निकला विष पीने के बाद भगवान जी का कंठ एकदम नीला पड़ गया था, ये बात हम सभी जानते हैं। इस विष की उष्णता को शांत करने के लिए, शिव को शीतलता प्रदान करने के लिए समस्त देवती देवताओं ने उन्हें जल अर्पित किया था। तभी से शिव पूजा में जल का विशेष महत्व रहा है। तो अगर आपके पास समय का अभाव है या आप अन्य सामग्रियां शिव शंकर को, भोलेनाथ को समर्पित नहीं कर सकते, तो सच्चे मन से एक लोटा जल उन्हें अर्पित करें, इससे भी आपकी समस्त कामनाएं पूरी होंगी। इसके साथ ही आप भोले शंकर को प्रसन्न करने के लिए बेलपत्र भी अर्पित कर सकते हैं। कहा जाता है कि बेलपत्र भगवान के तीन नेत्रों का प्रतीक माना जाता है। तीन पत्तियों वाला बेलपत्र शिव जी को अति प्रिय है। शिवलिंग के अभिषेक में बेलपत्र का प्रथम स्थान है। भोलेनाथ को बेलपत्र चढ़ाने के पीछे कई मान्यताएं हैं। कहा जाता है कि बेलपत्र कभी पुराना या बासी नहीं होता है। अगर आपको डेली नए बेलपत्र नहीं मिल रहे हैं तो आप पहले से चढ़ाया हुआ बेलपत्र ही अच्छे से साफ करके शुद्ध जल से या गंगा जल से साफ करके दोबारा उपयोग में ले सकते हैं। इस विषय पर एक मेरा डिटेल में वीडियो है, उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। आंकड़े और धतूरे के फूल और धतूरा और आंकड़ा भी शिव जी को बहुत ही प्रिय है। इन दोनों में से जो भी आपको उपलब्ध हो वो भी आप शिव जी को चढ़ा सकते हैं। कहा जाता है कि जब विष पीने के बाद भगवान शिव बिल्कुल व्याकुल हो गए थे, तब आंकड़ा और धतूरा चढ़ाकर ही उनकी जो व्याकुलता थी उसको शांत किया गया था। आप भोले शंकर की कृपा और आशीर्वाद पाने के लिए उन्हें भांग भी अर्पित कर सकते हैं। भांग के पत्ते भी उन्हें अर्पित किए जाते हैं। कपूर की सुगंध भी भगवान भोलेनाथ को अति प्रिय है। कहा जाता है कपूर गौरम करुणा अवतारम, यानी जो कपूर के समान उज्जवल है। कपूर की सुगंध वातावरण को शुद्ध और पवित्र बना देती है। तो भगवान भोलेनाथ के लिए ये बहुत ही प्रिय है और इसका पूजा में अक्सर इस्तेमाल किया जाता है। आप भी भोले शंकर की पूजा में कपूर का उपयोग अवश्य करें। सावन के महीने में दूध से शिवलिंग पर अभिषेक करना बहुत ही उत्तम माना जाता है और भोलेनाथ को अति पसंद है। इसलिए सावन के महीने में दूध पीने की जगह शिवलिंग पर दूध चढ़ाने की मान्यता है। आप लेकिन ध्यान दें, जब आप शिवलिंग पर दूध अर्पित करें तो इसे तांबे के बर्तन से ना करें, स्टील के लोटे से ही दूध अर्पित करें।
इसके अतिरिक्त आप भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए उन्हें भस्म भी अर्पित कर सकते हैं। कहा जाता है कि जब माता पार्वती ने सती के रूप में जन्म लिया था और अपने को अग्नि के हवाले कर दिया था तो क्रोध में आकर शिव जी ने उनकी भस्म को अपनी पत्नी की आखिरी निशानी मानते हुए अपने पूरे तन पर लगा लिया था ताकि सती हमेशा उनके साथ रहे। इसीलिए भस्म भी उन्हें अति प्रिय है। मान्यता है कि शिव शंकर को, भोलेनाथ को चंदन चढ़ाने से भी वो अति प्रसन्न होते हैं। चंदन का संबंध शीतलता से है। भगवान शिव मस्तक पर चंदन का त्रिपुंड लगाते हैं। चंदन का प्रयोग अक्सर हवन में, पूजा इत्यादि में किया जाता है। इससे मान सम्मान भी बढ़ता है। आप अक्सर जब भी तिलक लगाते हैं तो चंदन का तिलक स्वयं को भी लगाएं और अगर सावन के महीने में शिव भक्ति कर रहे हैं, शिव की आराधना कर रहे हैं तो शिव शंकर को प्रसन्न करने के लिए आप चंदन भी उन्हें अर्पित कर सकते हैं। माना जाता है कि जो भी व्यक्ति रुद्राक्ष धारण करता है उस पर भोलेनाथ की अति कृपा बरसती है। पौराणिक कथाओं के अनुसार रुद्राक्ष की उत्पत्ति भगवान भोले शंकर के आंसुओं से हुई थी। रुद्राक्ष भोले शंकर को अति प्रिय है। इसे पहनने से मानसिक और शारीरिक संतुलन बना रहता है और हमारा मन एकाग्र रहता है। तो आप अगर रुद्राक्ष धारण करना चाहते हैं तो रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं और साथ ही भोले शंकर को भी रुद्राक्ष अर्पित कर सकते हैं। तो ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने भोले शंकर के प्रिय कौन कौन सी वस्तुएं हैं, उन्हें क्या क्या हम समर्पित कर सकते हैं और मनवांछित वर पा सकते हैं, इस विषय पे बनाया था। अगर ये वीडियो आपको उपयोगी लगे तो इस वीडियो को आप अन्य लोगों के साथ भी साझा करें और ऐसी जानकारियों के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही किसी भी विषय पर आप डिटेल में जानकारी जानना चाहते हैं तो आप मेरे ब्लॉग Sangeeta's Pen dot com पर विजिट करें। वहाँ पर समस्त जानकारी आपको डिटेल में मिल जाएंगी। मेरे ब्लॉग का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आप मुझे इंस्टा और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching.